Hello guys, welcome back to our new video. आज हम जानेंगे इंडिया की कैपिटल दिल्ली में घूमने लायक 10 सबसे खूबसूरत जगहों के बारे में। तो मैं हूं गुलशन और आप देख रहे हैं travelshan. तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 10 में आता है राजघाट। राजघाट दिल्ली में एक इम्पोर्टेंट मेमोरियल है जो भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के सम्मान में बनाया गया है। ये वही जगह है जहाँ गांधी जी के अंतिम संस्कार किए गए थे।
राजघाट एक सिंपल ब्लैक मार्बल प्लेटफॉर्म है जिस पर हे राम लिखा हुआ है,
जो गांधी जी के मुंह से निकला अंतिम शब्द माने जाते हैं। ये मेमोरियल दिल्ली के रिंग रोड पर स्थित है। इसकी डिजाइन गांधी जी के सिंपल लिविंग और हाई थिंकिंग के फिलोसफी को रिफ्लेक्ट करती है। यहाँ की कोई एंट्री फी नहीं है और यह दिल्ली सुबह 6:30 बजे से शाम के 6 बजे तक खुला रहता है। Number 9, Qutub Minar. Qutub Minar is the one of the most visited tourist spots in the city. Qutub Minar को कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। इसकी कंस्ट्रक्शन 1199 में स्टार्ट हुई थी और 1220 में बनकर रेडी हो गया था। पहले कुतुब मीनार के शिखर पर चढ़कर पूरा दिल्ली का सुंदर व्यू देखा जाता था, लेकिन कुछ इशू के कारण इस पर चढ़ना बंद कर दिया गया है। यहाँ आप पिकनिक मना सकते हैं। कुतुब मीनार सुबह 7 बजे से शाम के 5 बजे तक खुला रहता है। Number 8, Snow World. Snow World Delhi का एक इंडोर स्नो पार्क जो आपको असली स्नो का अनुभव कराता है, वो भी दिल्ली की इतनी भारी गर्मी में। स्नो वर्ल्ड की टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस है कि वह दिल्ली की गर्मी में भी -10 डिग्री का टेम्परेचर मेंटेन कर लेती है, जिससे आपको रियल स्नोफॉल का एक्सपीरियंस मिलता है, जिसकी बदौलत आप दिल्ली में ही रहकर मनाली वाला फील ले सकते हैं। यहाँ की टिकट प्राइस 750 रुपीज है और इसी टिकट प्राइस में विंटर जैकेट और शूज इंक्लूडेड रहता है। स्नो वर्ल्ड दोपहर 11 बजे से रात के 10:30 बजे तक खुला रहता है। अगर आप स्नोफॉल का मजा लेना चाहते हैं तो आप यहाँ जा सकते हैं।
Number 7, Adventure Island. Adventure Island Delhi के एक एम्यूजमेंट पार्क है जो रोहिणी में स्थित है। यह पार्क 62 एकर्स में फैला हुआ है। एडवेंचर आइसलैंड एक परफेक्ट जगह है। आप अपने फ्रेंड या फैमिली के साथ पूरा दिन एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर फैमिली राइड्स, वाटर राइड्स और हाई थ्रिल राइड जैसे अट्रैक्शन है। टिकट प्राइस 600 रुपीज है। अगर आप दिल्ली में कुछ मजेदार और एडवेंचरस करना चाहते हैं तो एडवेंचर आइसलैंड आपके लिए परफेक्ट जगह होगी। Number 6, National Rail Museum. National Rail Museum Delhi की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जगह है जो रेल ट्रांसपोर्ट के इतिहास को दिखाता है। यह म्यूजियम चाणक्यपुरी में स्थित है और यह 1 फरवरी 1977 को एस्टेब्लिश किया गया था। यह म्यूजियम 11 एकर्स में फैला हुआ है। यहाँ आपको भारत रेलवे के इतिहास को देखने को मिलेगा और आपको यहाँ ट्रेन के पार्ट्स देखने को मिलेंगे जो आपके नॉलेज को बढ़ाएगा। म्यूजियम के एंट्री फी एडल्ट के लिए 50 रुपीज एंड चिल्ड्रन के लिए 10 रुपीज है और यही वीकेंड पर एडल्ट के लिए 100 रुपीज एंड चिल्ड्रन के लिए 20 रुपीज हो जाती है। यह म्यूजियम मंडे को बंद रहता है। अगर आप trains of Bharat rail history के बारे में जानना चाहते हैं तो नेशनल रेल म्यूजियम आपके लिए परफेक्ट जगह होगी।
Number 5, ISKCON temple. ISKCON temple जो कि श्री श्री राधा पार्थ सारथी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। यह टेम्पल भगवान कृष्ण और राधा रानी को समर्पित है।
और यह मंदिर दिल्ली के ईस्ट ऑफ कैलाश एरिया में स्थित है। दिल्ली के ISKCON temple को 5 अप्रैल 1998 को बनाया गया था। इसे भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इनॉग्रेट किया था। यहाँ पर world largest sacred book astounding Bhagavad Gita भी है, जो कि 800 किलो का है और यह 2.8 मीटर्स मेजर करता है। यह सुबह के 4:30 बजे से दोपहर के 1 बजे तक और शाम के 4 बजे से रात के 9 बजे तक खुला रहता है। Number 4, Lotus Temple. Lotus Temple Delhi में एक खास टूरिस्ट अट्रैक्शन है। इसकी आर्किटेक्चर का डिजाइन लोटस फ्लावर जैसा है, जो कि पीस और प्योरिटी का सिंबल है। लोटस टेम्पल को 24 दिसंबर 1986 को पब्लिक के लिए खोला गया था। यह जगह मेडिटेशन और रिफ्लेक्शन के लिए परफेक्ट जगह है और यहाँ आपको पीसफुल एनवायरनमेंट मिलेगा। लोटस टेम्पल मंडे को छोड़कर सुबह 9 बजे से शाम के 7 बजे तक खुला रहता है। यहाँ पे कोई एंट्री फी नहीं लगता है। अगर आप दिल्ली में हैं तो लोटस टेम्पल जरूर विजिट करें, यह आपको यूनिक और स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस देगा। Number 3, Red Fort, Lal Qila. Lal Qila Delhi का एक प्रसिद्ध हिस्टोरिकल लैंडमार्क है। इसका स्थापना मुगल बादशाह शाहजहां ने 12 मई 1639 को किया था, जब वो अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली शिफ्ट करने का फैसला किया। लाल किला अपने लाल बलुआ पत्थर की दीवारों के लिए जाना जाता है, जो कि लगभग 75 फीट ऊंची है। हर साल 15 अगस्त को इंडिया के इंडिपेंडेंस डे पर देश के प्रधानमंत्री भारत के झंडा यहाँ फहराते हैं। रेड फोर्ट मंडे को छोड़कर सुबह 9:30 बजे से शाम के 4:30 बजे तक खुला रहता है। यहाँ का टिकट इंडियंस के लिए 35 रुपीज है और फॉरेनर्स के लिए 500 रुपीज है। नंबर 2 में आता है akshardham temple. Akshardham temple हिंदुओं का सबसे बड़ा टेम्पल है, जो स्वामी नारायण यानी भगवान विष्णु को समर्पित है। इसकी स्थापना 6 नवंबर 2005 को हुई थी। इसमें 20,000 से ज्यादा मूर्तियां हैं, जो भारत के दिव्य महापुरुषों को दर्शाती है। इस कॉम्प्लेक्स में भारत उपवन नाम का एक कल्चर गार्डन भी है, जिसमें 65 ब्रॉन्ज स्टैचू है, जो कि इंडिया के महान व्यक्तियों को रिप्रेजेंट करता है। akshardham temple मंडे को छोड़कर सुबह 9:30 बजे से शाम के 6:30 बजे तक खुला रहता है। और नंबर 1 में आता है इंडिया गेट। इंडिया गेट जो कि ऑल इंडिया वॉर मेमोरियल के नाम से भी जाना जाता है। दिल्ली में एक वॉर मेमोरियल है जो 74,187 इंडियन आर्मी सोल्जर्स की याद में बनाया गया था, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और थर्ड एंग्लो अफगान वॉर के दौरान मारे गए थे। इंडिया गेट 138 फीट ऊंची स्ट्रक्चर है, जो कि राजपथ के ईस्टर्न एंड पर स्थित है। यहाँ रिपब्लिक डे और इंडिपेंडेंस डे को बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। दिल्ली में इंडिया गेट जरूर विजिट करें, यह आपको भारत के इतिहास और वीरता की कहानी से रूबरू कराएगी। अगर आप मुंबई में घूमने लायक 10 सबसे खूबसूरत जगहों के बारे में जानना चाहते हैं तो लेफ्ट वीडियो पे क्लिक कीजिए। अगर आप बिहार में घूमने लायक 5 सबसे अच्छी जगहों के बारे में जानना चाहते हैं तो राइट वीडियो पे क्लिक कीजिए। मैं मिलूंगा आपको वहीं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो एक लाइक, एक कमेंट और एक सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दें।